Hello, what's up guys and welcome to brand new React Redux series in 2025. So believe me guys, I am super excited and I hope कि आप भी उतने ज़्यादा excited हो क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। So guys, सबसे पहले why Redux? क्या है Redux समझने से भी पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि हमें Redux क्यों सीखना चाहिए या क्यों आना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस देखो Redux ना React का कोई पार्ट नहीं, जस्ट एक एक्स्ट्रा टूल या आप एक एक्स्ट्रा लाइब्रेरी कह सकते हो जो हमें state management में हेल्प करता है। बट कैसे एंड क्यों, राइट? तो सबसे पहले देख लो, अगर आप कोई भी एक नॉर्मल एप्लीकेशन क्रिएट करते हो in a React application, then believe me guys आपको Redux की बिल्कुल भी नीड नहीं है। Because पहले चलो Redux बहुत ही ज़्यादा फेमस था, अभी भी है, but nowadays we have React hooks जिसमें आपका है एक Context API, दूसरा है आपका यूज रिड्यूसर हुक। तो इन दोनों की मदद से आप बहुत इजीली स्टेट को मैनेज करना एंड सेंट्रलाइज स्टोर क्रिएट करके आप कोई भी एप्लीकेशन को क्रिएट कर सकते हो जब तक वो आपका एक स्मॉल एप्लीकेशन कहलाएगा, राइट। तो कुछ इस तरीके से ये आपका ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है React में। नाउ अगर मैं आपको ये बताऊं कि अब इंस्टेड ऑफ स्मॉल एप्लीकेशन अब आप एक लार्ज स्केल एप्लीकेशंस पे काम कर रहे हो जहां पे बहुत सारे टीम मेंबर्स है, एकदम बड़ा प्रोजेक्ट है, बहुत टाइम लग रहा है, डेटा को बहुत मैनिपुलेट करने की ज़रूरी है, बहुत सारे कंपोनेंट्स है जिसको डेटा चाहिए, बहुत सारे ऐसे हैं जहाँ पे डेटा पास नहीं कर पा रहे हो इन ट्रेडिशनल React, तब वहाँ पे गाइस आपका Redux काम आता है। Because in Redux आप देख सकते हो एक चीज़ बहुत कॉमन है यहाँ पे, that is creating a centralize store that holds all the data. तो यहाँ पे भी गाइस हम क्या करते हैं, एक सेंट्रलाइज स्टोर बनाते हैं, बेसिकली एक स्टोर रहेगा जहाँ पे सारा आपका डेटा रहेगा एंड कोई भी कंपोनेंट कभी भी वहाँ से डेटा को एक्सेस कर सकता है and then they can do the CRUD operation है, जो भी अपडेट करना कुछ भी करना, वो सारे काम बहुत ईजिली वो कर सकता है। तो सबसे पहले ये जो सेंट्रलाइज स्टोर वाला कॉन्सेप्ट ही Redux आपका लेके आए एंड then उसको गाइस you know हर बार Redux यूज ना करना पड़े, that's why छोटे एप्लीकेशन के लिए तब जाके उन्होंने React में हुक्स स्टार्ट किया था जिसमें आपका context API and then use reducer hook, ठीक है। I hope इतना आपको पता चल गया। अगर स्मॉल एप्लीकेशन है, simple normal, even e commerce भी आप नॉर्मली Redux या दोनों की मदद से कर सकते हो, it's totally up to you. But मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि इस सीरीज को आप कंटिन्यू कीजिए, इस वीडियो को आप कंटिन्यू कीजिए टिल एंड, आपको पूरा आइडिया आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस अब मैं आपको यहाँ पे जो React में जो data flow होता है उसका कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाना चाहूँगा, ठीक है। तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि हमारा जो data flow होता है from parent to child and then again parent to child, ठीक है। तो इस तरीके से data flow होता है। कभी भी हमारा डेटा ऐसे फ्रॉम बॉटम टू टॉप इस तरीके से फॉलो नहीं होता, ये like always from top to bottom guys आपका कुछ इस तरीके से फॉलो होता है ये, राइट। इतना आपको पता चल गया, डेटा यही सिंपल इस तरीके से फॉलो होता है इन React एप्लीकेशन। अब let's imagine we have this component, right, we have app component, then parent and parent की भी अपने दो दो चिल्ड्रन है। अब यहाँ पे बहुत क्लियरली आप देख सकते हो कि ये जो एक पर्टिकुलर पार्ट है, यहाँ पे ये जो पी सी वन जो एक कंपोनेंट है ना, इसके पास एक डेटा है, ठीक है, इसके पास एक डेटा है जो कि हमारे पेरेंट थ्री में ये जो, एक सेकेंड, ये वाले जो पी सी थ्री है इसको वो डेटा चाहिए। अब मुझे आप एक बात बताओ कि ये जो कंपोनेंट एकदम देखो ना nested, we have, uh, uh, grand parent, parent children, इसके पास का जो डेटा है, राइट, वो डेटा अब मैं यहाँ पे कैसे पास करूँ? नहीं कर सकता, React में आप कर ही नहीं सकते ये, इस मतलब कर तो सकते बट झंझट क्या है मैं आपको बताता हूँ। तो इसको ओवरकम करने के लिए in React we have something called prop drilling. Prop drilling ये कोई सोल्यूशन नहीं है, ये भी झंझटी है, बट एटलीस्ट इसमें होगा ये कि जो भी डेटा आपको ये फील हो रहा है कि यार भाई ऐसा क्या है इस स्पेशल इस पर्टिकुलर कंपोनेंट में कि मतलब वो डेटा ना तो इसके पेरेंट के पास है ना ग्रैंड पेरेंट के पास है, लेकिन सिर्फ इसके पास है। कभी भी अगर ऐसा कुछ होता है तो गाइस हम जब भी एप्लीकेशन क्रिएट करते हैं पहले ही हम मेक श्योर कर लेते हैं कि किसको क्या क्या डेटा मिलने वाला है। तो एटलीस्ट हम क्या कर सकते हैं, हम हमारे ऐप कंपोनेंट जो है, हमारा जो मेन पेरेंट कंपोनेंट है, ठीक है, वहाँ पर ही हम हमारा सारा डेटा जो है वहाँ पे रख देंगे। अब इससे एटलीस्ट होगा ये कि डेटा अगर टॉप पे है, क्योंकि डेटा कैसे फ्लो करता है इन React आपका फ्रॉम, uh, टॉप टू बॉटम, मैंने अभी आपको दिखाया था कुछ इस तरीके से है ना। तो एटलीस्ट टॉप पे जो डेटा है उसको आप नीचे पास कर सकते हो। तो हम क्या करेंगे, ये, ये जो ऐप कंपोनेंट है, ठीक है, ये इसको पास कर देगा पेरेंट थ्री को, एंड पेरेंट थ्री इसको पास कर देगा। तो कहने का मतलब ये हुआ यहाँ पे कि जो डेटा अब टॉप पे है एटलीस्ट मैं अब उसको पास तो भी कर सकता हूँ। बट अगेन यहाँ एक प्रॉब्लम है, एंड वो प्रॉब्लम क्या है पता है? प्रॉब्लम ये है कि ये जो डेटा चलो यहाँ पे रख दिया एंड डेटा चाहिए था इसको, तो बीच में इसको हम क्यों डेटा पास कर रहे हैं भाई? पेरेंट थ्री को तो डेटा की कोई नीड थी ही नहीं, लेकिन फिर भी मुझे उसको पास करना पड़ा। एंड लेट्स इमेजिन मैं एक और यहाँ पे करके एक और इस तरीके से एक बॉक्स बनाता हूँ, ठीक है, लेट्स से ये डी है। अब लेट्स से डेटा इसको नहीं चाहिए, डेटा इसको चाहिए। तो अब आप बताओ, अब देखो क्या होगा, किस तरीके से ये पहले इसको डेटा पास करेगा, ये इसको डेटा पास करेगा एंड ये इसको डेटा पास करेगा। तो डेटा तो सिर्फ इसको चाहिए, तो मैं क्यों इसको डेटा पास करूँ, मैं क्यों इसको डेटा पास करूँ फालतू में, समझ रहे हो? ये तो फालतू का प्रॉप ड्रिलिंग हो गया ना, जिसको डेटा नहीं भी चाहिए उसको क्यों मैं पास करूँ। तो गाइस इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए then we have a context API, जो कि एक हुक है जो कि आपको React प्रोवाइड करता है। बहुत सिंपल कर दिया इन्होंने। इन्होंने क्या कहा, चलो ठीक है आप यहाँ पे एक काम कीजिए, आप देख सकते हो इन्होंने एक अलग सा एक स्टोर बना दिया, Context API एक अलग सा स्टोर बना दिया। उस स्टोर में सारे डेटा इन्होंने रख दिए, बोला किसको, पीसी थ्री को डेटा चाहिए, कोई नहीं है देखो डेटा मिल गया। अच्छा पीसी टू को भी चाहिए, अरे भाई ले लो यार क्या हो गया। अच्छा पीसी वन को भी चाहिए, हाँ तो ले लो भाई क्या हो गया। एटलीस्ट अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम जो था ना वो सॉल्व हो गया, एंड that is कि एक तो एक ऐप कंपोनेंट को दो, एक कॉमन पेरेंट कंपोनेंट को, ताकि वहाँ से कोई भी you know जो भी रूट में जा रहा है उसको डेटा मिल जाए।
राइट। बट अब इन्होंने यहाँ पे क्या कर दिया भाई, अगर पेरेंट को देते तो पहले उसके अंदर जो चाइल्ड है उसको डेटा पास करना पड़ता, फिर इसको करना पड़ता, फिर इसको पहले करना पड़ता, फिर इसको करना पड़ता। तो एटलीस्ट वो जो प्रॉब्लम था उससे अब छुटकारा मिल गया। वी हैव वन स्टोर जहाँ पे हमारा सारा डेटा रहेगा एंड जब भी किसी भी कंपोनेंट को, पेरेंट वन को चाहिए तो सिर्फ और सिर्फ पेरेंट वन इससे डेटा ले लेगा, अगर सिर्फ पेरेंट टू को चाहिए तो पेरेंट टू इससे डेटा ले, सिर्फ इसको चाहिए तो ये इससे डेटा ले लेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये बहुत ऑसम फीचर है, बट इन रियलिटी ये जो फीचर है ये है आपका Redux. जी हाँ गाइस, तो context API and then Redux, kind of both are same. सिर्फ Context API मैं नहीं बोलूँगा, context API plus use reducer hook equal to your Redux, ठीक है। तो अगर आपने कभी भी context API and use reducer hook की मदद से काम किया है, बिलीव मी गाइस आपके लिए Redux बहुत ईजी हो जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं Redux का जो सिंटैक्स है वो यूज रिड्यूसर हुक से मिलता जुलता है। एंड यहाँ पे आप वीडियो देख सकते हो, मैंने कंप्लीट ई कॉमर्स वेबसाइट बनाया है with the help of context API and use reducer hook, तो उसको एक बार चेकआउट कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा मजा आएगा। तो गाइस Redux भी सेम वही है जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने Context API का समझाया, यहाँ पे भी we have one centralize store, आप देख सकते हो इस जगह पे, जिसको डेटा चाहिए भाई ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई यहाँ पे डिपेंडेंसी नहीं, कोई प्रॉब्लम का इशू नहीं, जिसको जब मर्जी डेटा चाहिए ले लो, जो मर्जी करना है अपडेट करो, you know, जो करना है करो। तो गाइस ये है आपका Redux एंड आई होप आपको फंडा पता चल गया कि Redux क्यों बना था एंड फिर Redux को भी ओवरकम करने के लिए React वालों ने अपना खुद का हुक बना दिया। ऑलराइट, तो अब हम समझते हैं what is Redux. See, so क्या है ये? Redux is a tool that helps to manage data, also known as store. Simple है, जब भी बात आती है डेटा की इन योर लार्ज एप्लीकेशन तो वहां पे Redux आपको यूज करना है, ठीक है। It allows us to keep all our apps data in a single place known as Redux store. तो आपके जितने भी डेटा है React एप्लीकेशन में, तो उन सबको वो एक ही जगह पे रख देता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, Redux store. I am making it easy to share and update data across different parts of the app. मैंने थोड़ी देर पहले पूरा आपको डायग्राम से ही समझा दिया था, तो बस यही है डेटा मैनेजमेंट करना but in a large scale application, वहां पे आपको Redux का यूज करना है। एल्स इन स्मॉल एप्लीकेशन फिर से बोलो कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। Alright, so now how Redux works, कैसे Redux काम करता है। काम करने के लिए तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बट इन सिंपल टर्म्स अगर तीन चीज़ों में आपको बताऊं, so we have one part you know जिसमें आपका आ जाता है store, then we have action and then we have a reducer. Store तो आप कह सकते हो एक ऐसा जगह जहां पे सारा डेटा आपका होने वाला है, ऑब्वियसली डेटा तो चाहिए ना। देन एक्शन, सो बेसिकली ये एक ऑब्जेक्ट है जो ये बोलता है कि व्हाट टू डू, करना क्या है, राइट। तो जैसे कोई ऐड करना हो, काउंटर में इंक्रीमेंट करना हो, डिक्रीमेंट करना हो, तो करना क्या है वो ये उसका इसका काम है। रिड्यूसर का काम, जो काम एक्शन बोल रहा है उसको परफॉर्म करना, वो रिड्यूसर का काम है। हाउ टू डू, कैसे आप उसको करें। It actually change the data in the store based on that action. So, uh, yeah I hope इतना पता चल गया होगा, बट एक बार मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो एप्लीकेशन आपको दिखाई दे रहा है हमारे वर्ल्ड बेस्ट React, uh, वर्जन 19 का जो सीरीज है उसका ही एक पार्ट है, ये कंप्लीट हो चुका है। इवन इसमें मैंने React का जो, uh, राउटर डोम है वो तो क्या किया, एट द एंड में मैंने React क्वेरी भी पूरा एक्सप्लेन कर दी, टेन स्टैक क्वेरी। अभी Redux, तो गाइस इससे बेटर आपको सीरीज कहीं नहीं मिलने वाला, बिलीव मी, लिख के ले लो आप, नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो इस पर मैंने ये बनाया था एंड इसको मैंने लाइव होस्ट करके भी रखा हुआ है। तो सपोज मैं लिख देता हूँ यहाँ पे मैंगो, ठीक है। अब मैं ऐड टास्क करने जा रहा हूँ, क्या करने जा रहा हूँ, ऐड टास्क। तो द, द मोमेंट मैंने ऐड टास्क पे क्लिक की, डेटा यहाँ पे ऐड हो गया। तो क्या था ये, ये जो ऐड टास्क का जो बटन है ये है आपका एक्शन, ठीक है। ये आपका एक्शन है कि जब भी कोई इस बटन पे क्लिक करेगा तो क्या करना है भाई, ये पर्टिकुलर एक्शन करना है कि मुझे एक डेटा को ऐड करना है। क्या करना है, डेटा को ऐड करना है। अब ऐड कैसे करेंगे, वो आपका रिड्यूसर की मदद से, उसमें हम लॉजिक लिखेंगे जिससे ये ऐड हो रहा होगा। तो ये है आपका एक्शन, ठीक है। अभी एप्पल मैंगो कोई तो एक जगह पे स्टोर हो रहा होगा तो वो आपका स्टोर समझ लो आप, बट एटलीस्ट पता चल गया एक्शन क्या है, राइट। उसी तरीके से इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट बटन में भी जो प्लस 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 दबाते हैं हम, प्लस पे दबाए तो क्या करना है, वो एक्शन बोलेगा कि भाई हाँ ये इस तरीके से करना है। मैं अभी पूरा डिटेल में आता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले स्टोर हम समझ लेते हैं। What is store? The Redux store is like a big box, एक बिग बॉक्स की तरह where all your application data is kept safe. Everything you do with Redux, whether adding, remove करना, update your data goes through this store. Simple, adding कर रहे हो, रिमूव कर रहे हो या, आ, अपडेट कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो गाइस, वो सिर्फ इस स्टोर के थ्रू ही हो लेन देन उसका रहेगा। And, uh, this is one of the best, uh, part, uh, like in our Redux कि एक सेंट्रलाइज स्टोर है जहाँ से डेटा का लेना देना चल रहा है, जो कि सबसे बेस्ट है। कोई किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, अपने पास स्टोर है, जाओ राशन लो आ जाओ, सिंपल, ठीक है। ये स्टोर तो चलो आपको पता चल जाए, इतना कोई बड़ी बात नहीं है। So now guys we have our action, ठीक है। ब-, देखो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये आपका एक ऑब्जेक्ट है जो Redux को बोलता है कि व्हाट टू डू करना क्या है। इसके अंदर we have, uh, two property, that is your type, आप देख सकते हो बहुत clearly. Uh, we have a type over here and then we have one, uh, payload. Payload मतलब एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ऑफ डेटा जो आप पास करना चाहते हो। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो टाइप पे हम क्या पास कर रहे हैं, बहुत सभी लोग डिफरेंट डिफरेंट तरीके से पास करते हैं, बट, uh, एक स्टेट एंड देन आपका इवेंट का नाम जिसमें counter forward slash add basically type है कि जब भी कोई इस पर्टिकुलर लेट्स से यहाँ पे वो ऐड बटन है, ठीक है, ऐड बटन पे जब भी कोई क्लिक करेगा तो क्या है, एक काउंटर है, वो मुझे डेटा को अब ऐड करना है, तो ये बता रहा है कि क्या करना है, राइट। एंड पेलोड में अगर कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पास करना हो तो गाइस ये कुछ इस तरीके से हमने भेजा, ये बेसिकली काउंटर एप्लीकेशन का वो है, ठीक है। वहीं अगर आप सेकंड एग्जांपल देखते हो ओवर here, यहाँ पे भी सेम वही है, बट दिस टाइम हम क्या करें, इंस्टेड ऑफ एडिशन हम डिक्रीमेंट कर रहे हैं। तो अलग अलग तरीके उसको लिखने का, फिर से ये वही है। समझो कोई काउंटर एप्लीकेशन में एक माइनस का बटन था, तो अब जब भी कोई इस बटन पे क्लिक करेगा तो हमें एक एक्शन परफॉर्म करना है, and that is to decrement, right. And कितने से डिक्रीमेंट करना है, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देना जरूरी है, तो भाई डिक्रीमेंट बाई टेन वो हम पेलोड में पास करते हैं, ठीक है। तो ये आपका एक्शन है, बताता है Redux को what to do, right. And then we have something called reducer. So guys यहाँ पे ये वाला एग्जांपल अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं ये आपको यूज रिड्यूसर हुक की तरह दिखेगा, जहाँ पे in use reducer hook we have a reducer function, right, and inside that reducer function we have again same state and uh, basically initial state and then action. अब ये जो एक्शन में हम ना इस तरीके से परफॉर्म करते, देखो काउंटर फॉरवर्ड स्लैश ऐड, मतलब मुझे एडिशन करना था, तो किस तरीके से मैं ये ऐड कर रहा हूँ, तो ये सेम हम यूज रिड्यूसर हुक में भी करते थे। एंड इस पर्टिकुलर एक्शन को परफॉर्म करने के लिए हमें क्या करना पड़ता था, डिस्पैच को कॉल करना पड़ता था। जब भी हम डिस्पैच फंक्शन को कॉल करते थे, it will trigger this action method या call the action method, and हम केस को चेक करते थे कि कौन से केस से वो मैच कर रहा है। यूजर ने प्लस पे क्लिक किया तो अच्छा एडिशन इससे मैच कर गया, अच्छा मुझे एक रिटर्न करना है नया डेटा कुछ इस तरीके से अपडेटेड वाला। अगर माइनस पे क्लिक किया तो माइनस का मैंने रखा नहीं, लेकिन वो केस मैच करता है एंड आ जाता। तो अगर आपने यूज रिड्यूसर हुक यूज़ किया है तो बिलीव मी आपके लिए तो अरे यार इतना सिंपल है Redux, आपको ऐसा फील आ, आ चुका होगा मुझे लगता है, ठीक है। बट या ये स्टोर एक्शन देन रिड्यूसर, और भी चीज़ें हैं like action creators, then React Redux को कैसे दोनों को हम कनेक्ट करें, you know we have a use selector hook, set state, ऐसे दो तीन चीज़ें हैं जो मतलब मज़ा आ जाएगा आपको। एंड Redux में ये पहले से ही था, एंड then उनको देख के ही React टीम ने फिर क्या किया, यूज रिड्यूसर हुक बना दिया, राइट। उसमें भी डिस्पैच होता था, here we have a use dispatch. Then कैसे React Redux को एक साथ कनेक्ट करना है, यूज सेलेक्टर, सेट स्टेट, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, एक्शन क्रिएटर्स है। तो मतलब इत, बस इतना ही, इससे ज़्यादा कुछ आपको लेना देना नहीं है Redux में। तो गाइस इतना ही है Redux आपका, है ना। एंड आई होप ये जो स्टोर है, देन आपका एक्शन है, एंड देन आपका ये जो रिड्यूसर है, इन तीनों को आपको भूलना नहीं है, right. Then guys some advantages की अब हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो no matter what we have a centralize state management. यहाँ पे लिखा भी है कि ये जो है store your app state in one place, making it easier to manage and access the data across the component. मैं तो ना जाने कितनी बार बोल चुका हूँ। Then global access, obviously data अगर आपका एक, एक ग्लोबल जगह पे हो गया तो कोई कभी भी कहीं से भी उसको एक्सेस कर सकता है, ठीक है। सो ये एक बेस्ट है global access. Then predictable updates, प्रेडिक्टेबल अपडेट्स का मतलब ये हुआ कि state changes are controlled and predictable using reducer. यहाँ पे सभी चीज़ें पूरा प्रेडिक्टेबल वे में चलता है, मतलब आपको ऑलरेडी आइडिया रहता है कि मैं अगर इसको अपडेट करूँगा तो क्या हमें डेटा आने वाला है। काइंड ऑफ आपका ये जितने भी एक्शंस है ये सारे प्योर फंक्शंस के अंदर आते हैं। इवन रिड्यूसर भी आपके प्योर फंक्शंस के अंदर आते हैं। जो आर्गूमेंट्स आप पास करोगे बेसिकली सेम आर्गूमेंट पास करने पे सेम आउटपुट आएगा, कुछ ऐसा इनका फंडा है, बट वो आपको धीरे धीरे पता चल जाएगा, ठीक है। तो आप इतना समझ लीजिए यहाँ पे। एंड देखो we have a dev tools, ये अपना खुद देखो React का भी अपना खुद का कंपोनेंट प्रोफाइलर अपना टूल्स है, है ना, डेव टूल्स है। हमने जब टेन स्टैक क्वेरी देखा तो उसका भी अपना खुद का एक ऑसम डेव टूल्स था। उसी तरीके से Redux का भी अपना एक पावरफुल डेव टूल्स है जिसमें आपको बहुत कुछ मिलेगा। लाइक आप डीबग कर सकते हो, इंस्पेक्ट कर सकते हो स्टेट के डेटा को, and then replying actions and all जो भी हो रिप्लाइंग है ना। तो जब हम देखेंगे तब पता चलेगा, बट इतना आप रखिए। एंड देन एसिंक सपोर्ट, आप में से बहुतों ने थंक के बारे में सुना होगा। देखो ना, या सागा, लाइक थंक या Saga handles async task. Basically जब आप एपीआई को कॉल कर रहे हो, you know like if you want to fetch data from any API, चाहे वेदर एप्लीकेशन हो, कुछ आपके डेटा चाहिए हो आपको किसी का, तो वहाँ पे हम फेच uh, या एक्सियोस यूज़ करते थे। बट Redux में like with the help of thunk हम उस सारे चीज़ों को कर सकते हैं। हाँ, हमें लाइक लगेगा फेच एंड वो सब तो लगेगा, but thunk and then Saga जो मिडिल वेयर्स है वो हमें हेल्प करता है वो डेटा को फेच करने के लिए। बेसिकली एक सपोर्ट है ये, ठीक है। एंड uh, एक और चीज़, अभी तो guys we have a Redux tool kit, जो कि आप ये समझ लो कि काइंड ऑफ जो बॉयलर प्लेट ऑफ कोड्स होते थे बहुत सारे, अब हमें इतना कुछ करना भी नहीं पड़ता जब आप यूज़ करोगे Redux टूल किट को। तो गाइस पहले हम Redux देखेंगे, फिर मैं आपको मिडिल वेयर बताऊंगा थंक एंड ऑल, फिर मैं आपको ये बताऊंगा कि जो चीज़ हमने Redux की मदद से बनाई सेम आप, आप उसको Redux टूल किट की मदद से आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। इससे पूरा आपको एक आइडिया आ जाएगा, एक जर्नी आपकी सेट हो जाएगी। अच्छा पहले ये था, अब ये ऐसा हो गया। एंड डोंट वरी, आप ये मत सोचिए यार जब Redux को यूज ही नहीं करता, सब Redux टूल किट यूज़ कर रहे तो मैं क्यों पहले ये सीखूँ। अरे भाई ऐसे नहीं होता ना, जब तक किसी चीज़ की आपको वैल्यू पता ही नहीं चलेगी तो फिर आप कैसे आप लाइक उसको इंपॉर्टेंस दे पाओगे, राइट। कहने का मतलब ये है कि भाई पहले ऐसा क्या था Redux में कि जिसके चलते अब इनको Redux टूल किट बनाना पड़ गया, एंड जो Redux टूल किट बनाया है क्या वो बेटर है भी या नहीं, या सिर्फ इससे अगर मैं सिर्फ Redux भी यूज़ करूँ तो काम चल जाएगा मेरा, है ना। लाइक अगर आप आ, किसी बड़े प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो कंपनी में, हो सकता है वहाँ पे अभी तक Redux टूल किट यूज ही ना किया हो, Redux ही यूज़ किया हो, राइट। पुराने तरीके से जो मिडिल वेयर्स यूज हुए वही यूज़ हुआ, तब आप क्या करोगे? यस मुझे तो Redux टूल किट आता है आप बोल तो दोगे, लेकिन जब आपको Redux ही नहीं आता तो फिर ये क्या फ़ायदा।
पता चला उनको चाहिए खाली Redux, राइट। तो बेस्ट पार्ट है कि अगर आपको Redux पता चल गया तो फिर Redux Toolkit यूँ आपको आइडिया आ जाएगा। तो ब्यूटी ये है। So yeah guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। सो गाइस मैं बस अब अपना फाइनल वर्डिक्ट बताना चाहूँगा। अगर एकदम सिंपल यार, इतना कोई बड़ा लेना देना वाला प्रोजेक्ट नहीं है, सिंपल आपका एड टू कार्ट या छोटे मोटे प्रोडक्ट्स या प्रोजेक्ट्स अगर आप React में बना रहे हो, है ना, तो गो विथ आपका नॉर्मल React ओनली। उस जो हुक्स है यूज स्टेट यूज़ करो, context API and then basically context API and use reducer hook more than enough है भाई, मोर देन इनफ है। बट जब बात आती है लार्ज स्केल एप्लीकेशन की, जहाँ पे बहुत सारे टीम मेंबर्स मिलके काम कर रहे हो, वो जब आप काम करोगे तब पता चलेगा, अभी पता लगा कि अभी क्या फ़ायदा है ना, तब गाइस आप Redux जरूर यूज़ करना, आपको तब उसकी वैल्यू पता चलेगी, ठीक है। एंड मैं तो ये बोलूँगा कि एक ई कॉमर्स वेबसाइट को आप उठाइए, उसको तो पहले आप context API and use reducer hook की मदद से बनाओ, जो कि मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो आप वो वीडियो चेकआउट कर सकते हो। एंड ये जो Redux वाला जो पार्ट है आप उसको चेकआउट कीजिए, इस पूरे वीडियोस को आप चेकआउट करना, एंड तक देखना। वंस जब आप समझ जाते हो तब वही सेम ई कॉमर्स वेबसाइट को अब instead of use context and then जो यूज रिड्यूसर था उसको हटा के Redux की मदद से आप बनाओ। अगर वो आप कर पाते हो तब आप ना मेरे को खुल के बोलना भाई मुझे Redux आता है। एल्स खाली जो मैं अभी आपको एग्जांपल सिखाऊंगा थ्रू आउट दिस सीरीज, वो तो मैं जानबूझ के ईजी सिखाता हूँ ताकि आपके दिमाग में घुस जाए, बट तब अगर आप उसको अच्छे से कर लेते हो तब मैं मानूंगा कि आपको Redux अच्छे से आता है, ठीक है। So yeah this is it and मैं आशा करता हूँ कि आपको ये बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा एंड आप भी बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होंगे। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर, कुछ भी डाउट हो तो कमेंट कीजिए, आई एम ऑलवेज है। पीपीटी जो है मैं बिल्कुल फ्री में शेयर करो तो कोई टेंशन नहीं है। तो मैं चाहूँगा कि प्लीज़ गाइस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बिकॉज हम बहुत करीब है सेवन लाख सब्सक्राइबर के, एंड दिवाली भी आने वाली है तो कुछ गिफ्ट्स बनता है यार, बस सब्सक्राइब कर दीजिए, बिल्कुल फ्री है, है ना। सो या गाइस मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.